हेलो बच्चो कैसे हैं आप बच्चो आज हम पढ़ेंगे कक्सा साथ सामाजी का दिहन के अंतरगैत हमारे अतीद विशे का छटा अध्याय नगर व्यापारी और सिल्पीजन हम आपको बताएंगे इस पार्ट से सम्मंदित प्रस्नों के उत्तर लेकिन उससे पहले आईए दे देखते हैं अध्याय छे नगर व्यापारी और सिल्पीजन तो बच्चो आप देख रहें नहीं आपर यह है आपका अध्याय छे नगर व्यापारी और सिल्पीजन आप इस पार्ट को चाहे तो अपनी पाठे पुस्तक से पढ़ें और चाहे यहां से लेकिन इस पार्ट को एक बार अच्छे से पढ़ लें ताकि आपको पूरा पार्ट अच्छे से समझ आ जाए और यहाँ पर जो आपको प्रशनों के उत्तर बताई जाएंगे वे भी आप अच्छे से समझ सकें तो देख रहे हैं यहां पर यह है किस प्रकार से नगर बसे किस प्रकार से ब्यापार चुरूआ और किस प्रकार से कारीगरों ने यानि कि सिल्पी लोगों ने अपनी योगेता का परचार परसार किया और उसे बढ़ाया इस पार्ट में आपको सबकुछ जानकारी मिल और जिनके पास पाठ्ट पुस्तक है अपनी हमारे अतित, वो अपनी पाठ्ट पुस्तक से इस पाठ को एक बार अच्छे से पढ़ ले, रही बात प्रस्णों की, तो प्रस्णों के उत्तर हम आपको यहाँ पर दिखाने वाले हैं, जो कि आप अपनी नोट्बुक में नोट क कर लेंगे एक बात का ध्यान रखें बच्चो किस पाठ के अंतर गयत साथ-साथ पाठ में भी कुछ प्रस्ण दिये होते हैं जिने कहते हैं पाठ के आंतरिक प्रस्ण तो सबसे पहले हम आपको पाठ के अंदर पूछे गए आंतरिक प्रस्णों के उत्तर बताएंगे उसके ब किसी परिशानी का सामना ना करना पड़े तो देख रहे हैं बच्चो आप यह है आपका पूरा पार्ट नगर व्यापारी और सिल्पी जन और यह हैं उसके प्रस्ण जिनके उत्तर हम आपको अभी बताने वाले हैं तो बच्चो आईए यहाँ पर आपका पूरा पार्ट यहाँ पर समापत होता है इसके साथ ही आईए देख लेते हैं इस पार्ट से संबंद प्रस्णों के उत्तर और उन्हें आप अपनी नोटबुक में नोट करें और उन्हें याद भी करें तो चलिए शुरू करते हैं नगर भ्यापारी और सिल्पी जन पाठ के प्रस्णों उत्तर तो बच्चो एक बार फिर से ध्यान दे आज का हमारा अध्याई क्या है नगर भ्यापारी और सिल्पी जन और हम आपको बता रहे हैं यहाँ पर अभ्यास प्रस्णों उत्तर के द्वारा पाठ के आंतरिक प्रस्णों के उत्तर यहाँ पर जैसे कि आप देख सकते हैं सबसे पहला प्रस्ण है यहाँ पर आपके मत से लोग तंजावर को तंजावूर को एक महान नगर क्यों मानते थे और यह मिलेगा आपको बच्चियों ध्यान दे आप 76 नमबर पेज पर देखेंगे आप पाठ के बीच में तो यहाँ पर जो है 76 नमबर पेज पर आपको इस परकार से एक प्रस्ण देखने को मिलेगा इसका उत्तर आप क्या लिखेंगे उत्तर लिखेंगे आप तंजबूर चोल राजाओं की राजधानी थी वर्स में 12 महिने बहने वाली कावेरी नदी इस सुन्दर नगर के पास बहती है इस नगर में सुन्दर और भव्यक कई ऐतियासिक इमारतों का निर्मान हो चुका था इस नगर में मंदिर के अलावा अनेक राज महल थे जिनमें कई मंडप बने हुए थे राजा लोग इन मंडपों में अपना दर्वार लगाते थे नगर उन बाजारों की हलचल से बरा हुआ था तंजावूर एक मंदिर नगर का भी उधारण है मंदिर नगर नगरी करण का एक अत्यांत महतोपूर्ण परतिरूप प्रस्तुत करते हैं ठीक है बच्चो तो इस प्रकार से आप अपने इस पहले प्रस्न का उत्तर लिख सकते हैं और इसे याद भी करें इसके बाद बच्चो आता है आपका दूसरा प्रस्न और दूसरे प्रस्न में पूछा गया है आपके बिचार से इस प्रवीदी के प्रियोग लुप्त मौम तक्निकी के क्या-क्या लाब थे और ये प्रस्न आपको मिलेगा 77 यानि के 37 नमबर पेज़ पर देखेंगे आप अपनी किताब के और उत्तर क्या लिखेंगे इसका उत्तर लिखेंगे लुप्त मौम तक्निकी के अंतर गया सरे परताम मौम की एक परतिमा बनाई जाती थी इसे चिकनी मिट्टी से पूरी तरह लिप कर सूखने के लिए छोड़ दिया जाता था जब वह पूरी तरह सूख जाती थी तो उसे गरम किया जाता था और उसके मिट्टी के आवरण में एक छोटा सा छेद बना कर उसे छेद के रास्ते सारा पिगला हुआ मोम यानि कि उस छेद के रास्ते सारा पिगला हुआ मोम बाहर निकाल दिया जाता था फिर चिकनी मिट्टी के खाली सांचे में उसी छेद के रास्ते पिगली हुई धातू भर दी जाती थी जब अधातु ठंडी होकर ठोस हो जाती थी तो चिकनी मिट्टी के आवरण को सावधानी पूरवक हटा दिया जाता था इस वीदी से किसी भी परतिमा को सस्ता और सुन्दर बनाया जाता था तथा इस परतिमा में काफी चमग भी होती थी परतिमा मिट्टी और मोम से बने होने के बाप जूद भी काफी मजबूत होती थी तो इस प्रकार से आप इस प्रसने का उत्तर लिख सकते हैं ये था बच्चो आपका दूसरा प्रसन और उसका उत्तर आप इस प्रकार से लिखेंगे इसके बाद बच्चो बात करते हैं यहाँ पर तीसरा प्रसने आपका तीसरे प्रसने में पूछा है आज बाजार पर लगने वाले करों के बारे में कुछ और जानकारी प्राप्त करें इन्हें कौन इकटा करता है वो एक किस परकार वसूल किये जाते हैं और उनका प्रियोग किस काम के लिए होता है और ये प्रस्न कहा मिलेगा आपको बच्चो ये प्रस्न मिलेगा 79 नमबर पेज पर यानि आप अपने पार्ट के बीच में देखें कहीं भी और वहाँ पर आपको 79 नमबर पेज मिलेगा 79 नमबर पेज पर आपको इस प्रकार से ए ये कर विक्रेताओं से वसूल किये जाते हैं इन करों का प्रयोग प्रसासनिक कारियों और लोक के लियान कारी कारे के लिए किया जाता है तो इस प्रकार से आप इस अपने प्रस्ण का उत्तर लेखेंगे आपका ये प्रस्ण है तीसरा और ये है इसका उत्तर जहांपर करों के बारे में बात की जा रही है इसके बाद बच्चो ये है आपका चोथा प्रस्ण और चोथे प्रस्ण में पूछा गया है आपके बिचार से हमपी नगर किले बंद क्यों था ठीक है बच्चों और यहां पर यह प्रस्ण मिलेगा आपको ध्यान दे 83 यानि कि 13 सी नमबर पेज पर देखेंगे आप अपनी किताब के वहां पर आपको इस प्रकार से एक प्रस्ण मिलेगा आपके विचार से हमपी नगर किलेवंद क्यों था और उत्तर क्या लिखेंगे आप उत्तर लिखेंगे हमपी नगर विजय नगर सामराजय की राजदानी थी विजय नगर सामराज्य की राजधानी होने के कारण सुरक्षा की द्रष्ट से इस नगर को किलेवंद किया गया था जिससे कि यहां नगर वाहरी आक्रमन से सुरक्षित रह सके तो इस प्रकार से आप अपना उत्तर लिखेंगे इसके बाद बात करते है बच्चे ओ पांच वह प्रस्न और प्रस्न में पूचा गया है अग्रेजों और होलेंड वासियों ने पहले यहां पर मचवारे रहते थे लेकिन दीरे दीरे ब्यापारी लोग भी यहां रहने लगे ब्यापारी लोगों का दूसरे देशों से ब्यापार होता रहता था यहाँ पर इंग्लेंड तथा हॉलेंड के निवासी आते जाते रहते थे और यह यहाँ पर रुकते भी थे इस अस्तान पर जहाजों के लिए लंगर डालने की ब्योश्ता की गई थी ब्यापारिक सुविधाओं के कारण ही अंग्रेजों और हॉलेंड वासी ने मसूली पर्टनम में अपनी वस्तियां वसाने का निर्ने लिया तो इस प्रकार से आप अपने इस प्रस्न का उत्तर लिख सकते हैं प्रस्ने आपका पांचवा और उसका उत्तर तो इसके बाद आप जो पाठ के अंत में जो आपके प्रस्ने पूछे गए उनके उत्तर देख रहें आप यहां पर यहां पर यहां पर प्रस्ने पूछे गए प्रस्न और उनके उत्तर आप पाठ के अंत में देखें वहां पर आपको कुछ प्रस्ने पूछे गए और सबसे पहले हैं फिर से याद करें ठीक है बच्चों तो यहाँ पर पहला प्रस्ण है रिक्त अस्तानों की पूर्ति करें तो यहाँ पर आपके लिए इन प्रस्णों के जो है पहले प्रस्ण में कुछ यहाँ पर जो एक खाली अस्तान दिये गए और उनमें आपने कुछ नकुछ लिखना है यानि यहां पर आप लिखेंगे कौन थी हॉलेंड वासियों ने अंदर प्रदेश में अपनी बस्ती बसाई ठीक है बच्चों तो यहां पर जो उत्तर आप इस प्रकार से लिखेंगे पहले का उत्तर लिखेंगे आप पहले की जगे जहां पर खाली है वहां पर लिखेंगे ग्यार पर दूसरा प्रसने बताएं क्या सही है और क्या गलत यानिकि जो लिखे हुए याँ पर कह कह गये गये इन में से कौन-कौन से सही है और कौन-कौन से गलत है यहाँ पर आपने सही गलत लिखना है बच्यों तो यहाँ पर आप देख सकते हैं पहला है हम राम राज- लालेक से जानते हैं तो क्या ये सही है या गलत है चलिए हम आपको अभी उतर बताने वाले हैं खैमे सोधा गर लो काफिलों में यात्रा करने की वजाए अकेले यात्रा करना अधिक पसंद करते थे क्या सही है या गलत है और गह वाला है काबुल हातियों के ब्यापर का मुक् कौन से सही हैं कौन कौन से गलत हैं आईए देख लेते हैं उतर में आप लिख सकते हैं बच्चो जो कह वाला है वो आपका सही है और जो खह वाला है गलत है और यहां पर जो गह वाला है यह भी गलत है और जो गह वाला है यह भी गलत है ठीक है बच्चो तो तीन गलत हैं गलत हैं ठीक है बच्चो तो आप समझ गए होंगे इसके बाद अगला प्रस्ण है तंजावूर नगर को जल की आपूरती कैसे की जाती थी तीसरा प्रस्ण है बच्चो तंजावूर जो नगर था उसको जल की आपूरती कैसे की जाती थी यानि कहां से उसको जल प्राप्त हो तो उत्तर लिखेंगे आप इस चौते प्रसने का उत्तर लिखेंगे ब्लैक टाउन्स में बारतिय ब्यापारी, सिल्पकार, और दोगिक मजदूर एबम अन्य छेतरों में काम करने वाले मजदूर तथा करमचारी रहा करते थे और इसके बाद आगे है आपके लिए आईए समझें और पांचवा प्रसने यहाँ पर आपके बिचार से मंदिरों के आसपास नगर क्यों बिक्सित हुए तो उत्तर लिखेंगे बच्चों आप उत्तर लिखेंगे मंदिरों के आसपास नगरों के बिक्सित होने के मुख्यकारण क्या क्या थे इस तरह से लिखेंगे आप नंबर एक दो तीन करके पहला लिखेंगे मंदिर के करतार धरता मंदिर के धन को ब्यापार एवं साहुकारी में लगाते थे दूसरा लिखेंगे सने सने यान की दीरे दीरे समय के साथ बड़ी संक्या में प्रोहित पुजारी कामगार सिल्पी ब्यापारियादी मंदिर तथा उसके दरस नार्थियों एवं तीरती आत्रियों की आवशक्ताओं को पूरा करने के लिए मंदिर के आसपास बस दे गए और तीसरा लिखेंगे आप तीसरा मंदिर के दरस नार्थि भी दान दच्छना दिया करते थे भी भूम एवं धन अनुदान में दिय जाते थे इससे मंदिर के पुजारियों की आजवी का चलती थी और чोथा प्रेंड लिखेंगे तीर्थी यात्रियों और प्रोहित पंडितों को मंदिर परसास न द्वारा भोजन करय जाता जिससे मंदिर के पास सादुसंत और प्रोहित पंडितों को आवासस्तान बन गया था ठीक है बच्चो तो प्रोहित पंडितों का आवासस्तान बन गया था इस प्रकार से आप जो है यहाँ पर जो है इस प्रस्न का उतर लिखेंगे कि आपके बिचार से मंदिरों के आसपास अगर क्यों भिक्सित हुए इसलिए हुए बच्चों यहाँ पर जो चार पास पॉइंट जो आपको दिये हुए आप इने अपनी नौट बुक में लिखेंगे और इसके बाद यहाँ पर है आपके लिए यह च्छटा प्रस्न और इसमें पूछा गया है मंदिरों के निर्मार तता उनके रक रकाओं के लिए सिल्पी जन कितने महतोपूर्ण थे तो यहाँ पर उत्तर लिखेंगे मंदिरों के निर्मार तता उनके रक रकाओं के लिए सिल्पी जन निमने कारण से महतोपूर्ण थे नमबर एक मंदिरों के निर्मार के लिए सिल्पी काफी महतोपूर थे सिल्पियों में सुनार कसेरे लोहार राजमिस्तरी और बड़ाई सामिल थे ठीक है बच्चों ये जो धातों से जो कारीगरी करते हैं उनको क्या कहते हैं सिल्पी और इसके बाद जो है दूसरा पॉइंट लिखेंगे आप सिल्पकार मंदिरों को सुन्दर बनाने में काफ इस प्रस्निका उत्तर लिख सकते हैं इसके बाद बच्चों बात करते हैं यहां पर प्रस्निया साथ वहां लोग दूर दूर के देशों परदेशों से सूरत क्यूं आते थे उत्तर लिखेंगे सूरत में लोगों के दूर दूर परदेशों से आने के मुख्य कारण निम ल गाह था जहां से पस्यमी यह जिया के देशों से ब्यापार होता था ठीक है बच्चों और दूसरा कारण लिखेंगे सूरत को मक्का का प्रस्तान द्वार भी कहा जाता था क्योंकि बहुत से हाज यातरी जहां से यहीं से रवाना होते थे और इसके बाद जूए तीसरा कारण लिखेंगे सूरत सिल्प उद्ध्यों का परमुकेंद्र था जिससे कापी संक्या में लोगों को रोजगार मिला था और चौता कारण लिखेंगे सूरत एक ब्यापारिक नगर था जहां पर कई वस्तों के थोक और फुटकर बाजार थे इस प्रकार से आप अपने इस प्रस था तो उत्तर क्या लेखेंगे उत्तर लेखेंगे आप बच्चो तो आप ध्यान दे बच्चो यहां पर यह जो है आटवे प्रसनिका उत्तर क्या लेखेंगे तंजावूर कलकत्ता से पहले का बिक्सित नगर है इसलिए तंजावूर में सिल्प का उत्पादन कलकत्ता से पहले शुरू हो गया था दोनों नगरों के सिल्फ उत्पादन में काफी वहनता थी ठीक है बच्चो और पॉइंट बना कर लिखेंगे यहाँ पर नमबर एक कलकता में मुक्यता है सिल्फ उत्पादन सूती रेजमी वा जूत उत्पादन तक सिमित था और दूसरा लिखेंग एक मंदिर नगर था ठीक है बच्चो तो इस प्रकार से आप लिखेंगे इसके बाद है अगले प्रसने बच्चो यहाँ पर आपके लिए आईए बिचार करें और यहाँ पर है नववा प्रसने आपके लिए इस अध्याय में वरिनित किसी एक नगर की तुलना आप अपने पहले लिखेंगे सूरत नगर और टेकारी कस्वा की तुलना जैसे कि टेकारी कस्वा जरूरी नहीं बच्चो आप अपने गाउं या सहर का नाम भी लिख सकते हैं तो आप तुलना करेंगे सूरत के साथ और यहाँ पर जो है इस प्रकार से आप एक जो है टेबल बना के दे लिखा हुआ है और इस प्रकार से आप जो है तीन पॉइंट बनाएंगे जैसे यहाँ पर बना रखें इन दोनों में अंतर समझाएंगे जैसे कि सूरत के बारे में क्या लिख सकते हैं आप सूरत एक ब्यापारिक नगर है यहाँ पर लोगों को आउसकता की अधिकान सुष से अधिक है और टेकारी के आवादिक कितनी है बीस अजार से कम है और इसी प्रकार तीसरा सूरत एक और दोगिक परसासनेक ब्यापारिक नगर के रूप में बिक्सित हो चुका है जबकि टेकारी गरामिन छेत्र का एक प्रखंड है तो इस प्रकार से जरूरी नहीं अगला प्रसन देख लेते हैं यहाँ पर दसवाँ प्रसने जिसमें पूछा गया है सौधागरों को किन किन समस्याओं का सामना करना पड़ता था आपके विचार से क्या है वैसी कुछ समस्याओं आज भी बनी हुई हैं तो सौधागरों के साथ क्या क्या समस्याओं होती है बच्चो आप समझ सकते हैं उत्तर लिखेंगे सौधागरों को निमलिकित समस्याओं का सामना करना पड़ता था नमबर एक ब्यापारियों को अनेक राजियों और जंगलों में से होकर गुजरना पड़ता था इसलिए वे आम तोर पर काफिले बना कर एक साथ यात्रा करते थे क्योंकि रास्ते में जो है जहां जंगलों से होकर गुजरेंगे न कई प्रकार के जानबर मिलेंगे उन्हें पसुपकसी मिलेंगे जिनसे उन्हें खत्रा बना रहता था इसलिए वह क्या करते थे काफिले बना कर चलते थे काफिले मला भीड बना कर यानि कि 8, 10, 15, 20 कटे कटे चलते थे सवधागर अपने हितों की रक्सा के लिए ब्यापार संग यानि के गिल्ड बनाते थे क्योंकि उनके जो अधिकार होते थे सवधागरों के उनके लिए वे एक अपना मंच बनाते थे जिसमें कि वो सब मिल जुलकर अपने हित देखते थे और उसमें काम करते थे नमबर तीसरा उन्हें विविन प्रकार के कर चुकाने पड़ते थे क्योंकि जो जितनी भी होसते हैं बच्चो इधर उधर बिखती है न उन सब पे जो टैक से लगता है और कर के साथ होती है इसी प्रकार उन्हें भी कर चुकाने पड़ते थे नमबर चार प्राचीन और मध्यकाल में यातायत के रूप में बहल गाड़ी घोड़ा गाड़ी नारवे आदी परमुक्ते अर्थार थी यातायत के साधन भी प्रियाप्त मातरा में नहीं थे आज की तरह नहीं था बच्चो उस समय जो है यातायात के जो साधन थे सौधागरों के पास बहुत कम हुआ करते थे इसले कई बार उने पैदल ही यात्राएं करनी पड़ती थी बात करते हैं याँ पर बरतमान समय में भी सौधागरों को ब्यापार संग बनाने पड़ते हैं उने बीविन पर करके कर चुकाने पड़ते हैं तो था ब्यापार के लिए दूर दूर की यात्राएं करनी पड़ती हैं करते हैं तो आपने देखे होंगे आपके आज पड़ोस में जो भी है कपड़ों के और रासन पानी के जो भी दुकानदार है वे भी तो बाहर से समन लाते हैं तो उन्हें यात्राएं करनी पड़ती हैं और जो आप अपने घरों के आज पास फेरी वाले आते हैं ये कहते हैं क कोई कि हम जो है चाइना से आये कोई कहते हैं नैपाल से आये तो इस प्रकार से वह भी तो एक सोधागर है तो आप समझ सकते हैं बच्चो और इस प्रकार से दसवे प्रस्ण का उत्तर लिख सकते हैं बात करते हैं बच्चो यहाँ पर अगला है यहाँ पर ग्यारुआ प्रस् तो बच्यों ये काम तो सिर्फ आपका है आप इसमें क्या करेंगे एक स्क्रेप बुक बनाएंगे और तंजावर और हमफी के वास्तु सिल्प के बारे में और अधिक जानकारी आप चाहे तो नेट से प्राप्त कर सकते हैं या कहीं अपने बड़े बुजर्गों से और लोग अगला प्रसने है बच्यों बार वहां प्रसने किसी बरतमान तीरतस्तान का पता लगाएं और बताएं कि लोग वहां क्यों जाते हैं वहां क्या करते हैं क्या उसके इंदर के आसपास दुकाने हैं और वहां क्या खरीदा और बेचा जाता है तो आप समझ सकते हैं बच्यों किसी तीरतस्तान का नाव आपने लिखना है चाहे तो आप के छेतर में जो भी तीरतस्तान हो जहाँ पर लोग गुमने जाते हो या तीरतस्तान में नहाने के लिए जाते हो जैसे हरीदवार है तो इस प्रकार से किसी तीरतस्तान का पता लगाए कि लोग वहाँ पर क्यों जात इसलिए इस प्रस्न का उत्तर भी आप बच्चो स्वयम से बना कर लिख सकते हैं इसके बाद बच्चो अगला जो है यहाँ पर प्रस्न जो है समापत हो जाते हैं अगला कोई प्रस्न नहीं है बच्चो यहाँ पर इस पार्ट के जो है बारों प्रस्न है इसके साथ इस और चैनल को आपने सब्सक्राइब नहीं किया तो आपने सारे सवालों के जबाब जानने के लिए इस चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें तो इसके साथ ही लेते हैं आपसे विदा बच्चो मिलेंगे फिर अगली वीडियो में अगले पार्ट के साथ सारे आपके सवालों के उत्तरों के साथ आपका दिन सुभू